नमस्कार मैं काजल निशाद कैसे हो आप दोस्तों बहुत दिनों से सोच रही थी कि हमारे फेस्बुक में फ्रेंड लिस्ट जो हमारी वो हमारे अच्छे मित्रों से भरी पड़ी है तो आज उनको एड किया जाए और कुछ इसमें गोबर जो भरे पड़े है उनका बायकोट किया जाए कुछ गोबर जो मित्र है जो गटर से विचारे आए है उनको ब्लॉक करके उनकी यात्रा शुब की जाए कि अना सई कहा ना आमने है क्यों भाई भकतो गोबर कहां हो बे कहां गटर नाली अच्छा थोड़ा रूख जाओ थोड़ा रुख जाओ तुमसे बात करते हैं वो गाड़ी तो आ रही है कच्रे वाले की थोड़ा रुख जाओ तुमसे बतिया लेते हैं फिर चले जाना अपने घर ठीक क्या समझ में आ रहा है तुम लोगों को हाँ शालिनता से बात करती हूँ तो पच्टा नहीं है क्या तुम क्या समझे काजल निशाद को कुछ भी बोल देंगे और वो घर पे बिल्कुल बेलन से रोटी बनाती रहेगी कुछ बोलेगी नहीं अरे वो बेलन जो है न तुमरे पिछवाडे मगुसार देंगे अच्छे से समझे जिस बेलन से रोटी बनाये थे वो रोटी खा पाओगे सालो निकाल नहीं पाओगे फिर महिलाओ से बात करने की तमीज नहीं रहेगे तुम लोगों में क्या बे गोबर अपनी मा बहन से ऐसे ही बात करता है घर में तुमको कुछ कहा हमने टिपणी करने आये हो तुम यहां सालो अकात नहीं है तुम्हारी बात करने की बात करते हो कोई बात नहीं कहां से आ जाते हो हमारी फ्रेंड लिस्ट में यार तुम लोग यहां तो इजाज़त नहीं है गोबर गटर को आने की हां तुम लोग जो नाम में इतना धोका खा जाते हो तुमको पता है उत्री कोरिया का नेता तुम लोग को ढून रहा है किम जॉंग उन ढून ढून रहा है तुम लोग को शी जिन पिंग के जगा तुमने उनका जो पुतला धहन कर दिया ढून रहे हमको कल फोन आया था कह रहे ते कहा है वो बीजेपी के सब गोबर हमने कहा रहे छोड़ो जान दो भाजपाई है अक्कल वक्कल तो होती नहीं है सालो में नाम में इतनी गड़बर करते हैं विद्या बुद्धी तो है नहीं बचा लिया तुम लोग को सालो महिलाओ से बात करेंगे हमने कहा था कि चूड़ी भेजेंगे प्रधान मंत्री को हमने कहा था सालो तुमरी अम्मा कही थी सुमेती रानी उनको तो कुछ कह नहीं पाए उनका जो जब बहुत ज़्यादा विकास हो चुका है उनका किनकी नाम की चूड़ी पहन ली उन्होंने अब अरे हम अभी शूटिंग नहीं कर रहे है हमारी बच्ची छोटी है घर में तो हम परिवार के साथ है तो शूटिंग का सामान बचा था तो हमने कहा कि भई चूड़ीयां भेज रही है तो बिंदिया भी ले जा बिछिया भी ले जा काजल पाउटर सब पड़ा है हमारे पास ले जा भई दे दे सजने सबरने के दिन चल रहे उनके तो क्या बुरा कह दिया भे सालो उनसे तो कुछ कह नहीं पाए तुम फटती है क्या ऐसा बेलन गुसाड़ेंगे न पिछवाड़े में सूझ जाएगा हग नहीं पाऊगे तुम बरनोलने ने आ जाना हमरे पास फिर सालो तमीज बेच खायो तुम लोग एक नेता देश से बड़ा हो गया तुम्हारे लिए दिखाय नहीं दे रहा आँखे फुट गई है तुम लोग की हाँ अन्धो सालो हमको तमीज सिखा हो गये हमरी सालीनता पची नहीं तुम लोगो को तुमरी यात्रा सुब करते आज टेंसन नलो क्या है कि तुम लोग को अनफ्रेंड भी नहीं करना चीए तुम कटर हो कीडे हो तुमारी जगा वहीं है वहीं भेजना चीए तुम लोगों को क्या और आई बिकानपूर में विजेपी की सरकार है ना क्या हो राए कानपूर में नाबालिक लड़कियों के साथ रेप हो रहा है तुमको दिखाई नहीं देता अंधो काय कि तुमरी बहन मा नहीं है न वहाँ पे इसलिए नहीं दिखाई देगा तुम लोगों को गर्भवती हो जा रही है कि शोरी बिचारिया एड्स हो जा रहा है कहां गया सब बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ का नारा तुम लोग का सालो क्या क्या नहीं होता है तुम्हारी सरकार में दूसरों पर उंगली उठाते हो छी थू साला तुम लोग की सरकार पर क्या तुम्हेरा बाप जो है सस्ता नसा करके बोलता है क्या कभी कुछ बोलता है कभी कुछ बोलता है सालो उठा की वीडियो देख लो पहले के जितने भी प्रधान मंत्री थे उनके वीडियो मुझे एक भेज दो तुम्हारे पिछवाडे में ताकात है तो एक भेज दो ऐसा वीडियो जो पहले कुछ बोले और बाद में कुछ बोले और गलत बोले हो तो तुम्हारे बाप के लाखो वीडियो हम भेज देंगे तुमको सालो बहुत पूजा कर रहे हो, अगर बत्ती लगा रहे हो, फोटो लगा के, देश से बड़ा नेता हो गया, कुछ भी बोले, हमरा है, हमरा बाप है, बाप सही बोलता है, देश गया भाड में, हाँ, सर्जिकल स्ट्राइक किये थे, तुमरे बाप को दिया था ना ये वोड तुमन और अभी, अभी चीन में कह रहे हो, कि वो तो सेना की गलती है, हमरे पिता जी कुछ नहीं किये, अब सेना की गलती लग रही है, सालो बेच खाओगे तुम, देश को बेच खाओगे तुम लोग देश को, खुरसी के लिए लालच के लिए सत्ता में आये हो, नहीं तो एक ब बता दो मुझे काम गिनवा दो एक अस्पिताल बता दो भक्तो गटर बेटा गोबर कहां चले गए सुन रहे हो ना मरवर मरवर तो नहीं गया हमारी बात सुनके एक अस्पिताल का नाम लिख दो साले नेतागीरी करेंगे क्या हो रहा है योगी सरकार में पूछेंगे न सवाल सब पूछेंगे विपक्ष में होगा वो सवाल पूछेगा क्यूं पता है विपक्ष में होगा वो सवाल पूछेगा सरकार में होगा वो जवाब देगा इतनी सेंस नहीं बुद्धी नहीं है सालो पड़े लिखे हो तुम लोग गोबर कौन भेजा तुम्हेरे पिता जी को ब्रा कौन भेज रहा बे इतिहास में सबसे ज़्यादा गाली खाने वाला प्रधान मंतरी कौन सर्च कर लेना तुम्हेरा पिता जी देख लेना इतिहास रहेगा ये सबसे ज़्यादा फेकू जुमलेस्वर महराज जुठेस्वर महराज कौन तुम्हेरा बाप देख लेना इतिहास रहेगा ये साला कुछ नहीं बोलता हाँ राजनाद सिंग बोल रहे है चीन कबजा कर लिया है वहीं सस्ता नसा फुक के चच्चा कह रहे है कोई कबजा नहीं किया कौन जूठा कौन जूठा कौन सच्चा कौन बताएगा ये मैं तो सब को कह रही हूँ कि ये जो भक्त हगने आते हैं न यहां तुमरी वॉल पर इनको तुरंट ब्लॉक कर दो साले देखी ने पाए अंदर ये अंदर मसल के घूट जाए ये साले जब रेलिया होती है मैं सुनो एक बात और कह दूँ बिहारी भाई बेहन जो भी मुझे सुन रहे हो मेरी बात गौर से सुन ले न देश के लिए तुम लोग के लिए कह रही हूं किसी पार्टी के उसमें नहीं कह रही हूं मैं तुम लोग के लिए कह रही हूं जब रैली होती है ना रैली होती है तुम्हें तुम्हारा प्रधान मंत्री या ग्रह मंत्री या रक्षा मंत्री या फलाना कानून मंत्री जितने अंत्री मंत्र संत्री है सब सरकार में तुम्हें कब दिखता है कभी नहीं दिखता है तुम देख भी नहीं पाओगे तुम वारतालाप नहीं कर पाओगे संदेश नहीं भेच पाओगे तुम्हें कब दिखेगा रेली में दिखेगा बहुत सारी लाकों की भीड होगी वहां रेली में तुम में आवाज उठाना, क्योंकि तुम्हें सामने कभी नहीं दिखेंगे नेता, चुनाओ खतम, खेल खतम, नेता भाग जाएगा, तुम्हें दिखेंगा भी नहीं, तुम्हें आवाज सुनने वाला कोई नहीं होगा, पैदल चलो, मरो, घिसो, पिटो, कुछ भी करो, यह सुने करेंगे नहीं, यह अपने वाली करेंगे, तब आवाज उठाना, कह देना कि प्रधान मंत्री जी सुनिये, आप हमारे प्रधान मंत्री है, बहुत अच्छी बात है, मैं आप से बहुत प्यार करता हूँ, आप मेरे प्रधान मंत्री हो, मेरे लिए सरवच नेता हो आप, ले बनाया कब काम आएगा नेता कुछ भी हग के चला जाएगा तो चाट लोगे बोलोगे नहीं अबे सालो भगतो कब तक छुपाओगे कब तक धकोगे पिताश्री का हगा हुआ कब तक धकोगे कितना धकोगे कभी तो बसाएगा ना हां कभी तो बास निकलेगी ना फिर चाट चाटि रहे हो तुम लोग किया कहते रहते हो कुछ भी मुझे हां जा किया मैंने क्या किया देश के लिए आवाज उठाती हूं ना कभी आकर ये बोलती हूं कि कॉंग्रेस बहुत अच्छा है। ने ये ये काम किया ऐसा बोलती हूं मैं किसी पार्टी के बारे में बोलती हां? चैलों, जानते नहीं हो हमारे बारे में हो और हमारे बारें बाते कर रहे हो? What is this काजल? तुम मुझे बताओगे What is this काजल? Shame on you, अबे, चल बात करता है बेच देगा धीरे धीरे पुरा देश, तुम लोगो पता नहीं चलेगा पूरा देश बेच देगा संकट ही आगया है देश में तो समझो सोचो पता है मुझे गोबर भरा है लेकिन फिर भी थोड़ी सी विद्या होगी ना तो सोचना क्यूं हो रहा है कौन है ये पनोती हाँ तुम्हें पता है जब हम किसी का सोगंध खाते हैं ना हम कहते हैं ना कि फलाने की सोगंद ये नहीं किया तो हम उस सोगंद खाते हैं तो हम पूरा करते हैं ना कि नहीं ये कहा कहावत है कि कि किसी की सोगंद खाते है ना तो जूठ नहीं बोलना चाहिए ताकि जिसकी सोगंद खाई ना उस पर फिर संकट आता है यहां क्या बोलता ह मुझे सोगंध है इस मिटि की मैं देश नहीं बिकनाई, मिटि बरबाद हो गई, जूठी सोगंध खा के मिटि बरबाद हो गई, अब की बार बोले कि मुझे सागंध है, BJP के सारे नेता होगी, मैं यह नहीं हो नहीं दूगा, उसके बाद देखो तुम, पड़ा पड़ा आउट तो होगी, इसलिए सालो, अगली बार तुम लोग को कहते हैं, महिलाओं से बात करने की थोड़ी तमीज रखो, गालियां सब को आती है, सालिंता सब के पास होती है, और रोदर रूप भी सब के पास होता है, जिस दिन रोदर रूप दिखा देंगे न, सालो मुझ चु पाने काबिल नहीं रहो गए, अभी तो उत्तर कोरिया ही नेता ढूंड रहे हैं तुम लोग को, बाद में सब ढूंडेंगे, सामने एक बार जाओ न, चपल से स्वागत होता है न, तुम लोगों का, होता है न, हम, LED से प्रचार कर रहे हो, बेटा, चीनी LED से प्रचार कर र और सारे मित्रगन से निवदन है कि ऐसे लोगों का बायकट करो, इन लोगों को जो है, ब्लोक करके इनकी यात्रा शुब कर दो, ठीक है, चलते है, वियाद रखना हमरी आवाज,